नमस्ते, आपका sneha rangoli and recipe channel में स्वागत है। आज हम सब्जी रेसिपी बनाने जा रहे हैं सोयाबीन और आलू की। कम मसाले में बनाएंगे और टेस्ट भी बहुत अच्छी लगेगी। वही रेसिपी आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। हमने आलू और सोयाबीन की सब्जी बनाने के लिए एक अच्छे आलू है, दो लिए हैं मैंने, और सोयाबीन मैंने गर्म पानी में भिगो कर रखा है। तो पहले हम आलू को काट लेंगे, इसको भी काट लेंगे। देखिए, हमने आलू को काट लिया है। इसमें हम पानी डालेंगे काले नहीं पड़ने के लिए। हमने अदरक और लहसुन लिया है, इसमें कूट लेंगे। ये देखिए, हमने अदरक और लहसुन को कूट लिया है खलबत्ते में। इसको अलग रख देंगे और अपनी सब्जी तैयार करेंगे। अभी इसमें डाल देंगे। तेल गरम नहीं हुआ है, पहले मैंने डाला है। गरम होने के पहले आलू को डालना है, नहीं तो छींटे उड़ जाएंगे। अच्छे से थोड़ा अभी हम कलर आने देंगे इसको। थोड़ा सा कलर आ गया है अपने आलू को, अभी हम निकाल देंगे इसको। ये देखिए, आलू को हमने निकाल दिया है। अभी हम सोयाबीन बड़ी को तलेंगे। पानी अच्छे से इसका निकाल देंगे ऐसे हाथ से, और इसमें डाल देंगे। इसको भी थोड़ा सा भुनेंगे। ये भुनकर तैयार हो गए हैं। 1 मिनट हमने इसको भुना है अच्छे से। ये देखिए, इसका भी थोड़ा कलर चेंज हो गया है। इसको भी एक ही साथ मिला देंगे। ये देखिए, हमने एक ही साथ इसमें डाल दिया है और सब्जी तैयार करेंगे। अभी अपने सब्जी के लिए मैंने कुकर लिया है। कुकर में हम तेल डालेंगे। हमने तला था तेल, वो इसमें डालेंगे। ऊपर से और से डालेंगे 1 चम्मच। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम जीरा डालेंगे आधा चम्मच, और खड़े मसाले डालेंगे हम। तेजपत्ता डालेंगे एक, कलमी है 1 इंच टुकड़ा, और एक है बड़ी इलायची, वो इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ा देर भुनने के बाद प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ। हरी मिर्च भी डाल देंगे कटी हुई। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
थोड़ा कलर आने देंगे प्याज को। सोयाबीन की बड़ी हमने तली थी, उसके लिए ये जो तेल है झाग आ रहा है, देखिए ऐसे सोयाबीन की बड़ी से जो हमने तला था, इसलिए थोड़ा सा दिख नहीं रहा है बराबर। प्याज हो गए अपने, ये देखिए नरम भी हो गए और कलर भी आ गया है। इसमें हम टमाटर डालेंगे। अभी बड़े स्लाइस में मैंने काटा है टमाटर, वो इसमें डाल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अदरक लहसुन हमने कूटा था वो इसमें डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और से अभी हम जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, धनिया पाउडर डालेंगे 1 चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे 1 चम्मच, हल्दी डालेंगे थोड़ी सी पाव चम्मच। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, ये देखिए, ये देखिए। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, 2-3 चम्मच छोटे चम्मच से, और ढक्कन लगाएंगे और एक सीटी लगाएंगे इसकी कुकर की। ठंडा भी हो गया कुकर, अभी हम निकालेंगे। ये देखिए अच्छे से पक गए अपने मसाले। ये देखिए, ये देखिए अच्छे से अभी प्लेन हो गए हैं। इसमें हम जो हमने सोयाबीन और आलू तली थी वो इसमें डाल देंगे। 1 चम्मच हम अभी गरम मसाला डालेंगे इसमें और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे और से ढक्कन लगाएंगे। अभी इसको हम 2 सीटी करेंगे। हमने इसमें 1.5 गिलास पानी डाला है। 2 सीटी की है कुकर की सब्जी पकाने के लिए। अभी हम खोलकर देखेंगे, ठंडा हो गया है अच्छे से कुकर। मैंने गैस बंद कर दिया है। देखिए आलू भी अच्छे से पक गए हैं। अभी हम सर्व करेंगे, तो उसके पहले हम धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ।
ये देखिए, अपनी सोयाबीन और आलू की सब्जी तैयार हो गई है। बहुत अच्छी लगती है। आप रोटी के साथ खाइए या चावल के साथ खाइए या भाकर के साथ खाइए, सभी के साथ अच्छी लगती है। चावल रखा है और अभी हम इसमें भी डालेंगे अपनी सब्जी। ये देखिए, दोनों तरीके से हमने सर्व किया है, चावल के साथ भी किया है, ऐसे भी किया है। ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए, आप ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरी ये रेसिपी आप ज़रूर बना कर देखिए एक बार। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।